आज डाउटनेट आप डाउटनेट पर अपने सभी गनित, रसायन, विज्ञान, भौतक विज्ञान और जी विज्ञान के डाउट्स का करो सपाया बस प्रशन की फोडो खीचो, एची प्रशन को क्रॉप करो और तुरंट वीडियो सिलीशन पाओ अब ही डाउटनोड करें तो हम दोस्तो सबसे पहले यहाँ पर जो हमारे पास हाइड्रोजन पराउक्साइड है इसका हम यहाँ पर सरतना देखते हैं और देखते हैं कि इसमें कितने डिगरी का कोन बनता है तो सबसे पहले हम इसकी सरतना का निर्मान करते हैं तो दोस्तों यहाँ पर hydrogen के 2 molecule है और oxygen के 2 molecule है तो दोस्तों हम यहाँ पर Lewis के अधार पर इसकी सरचना बनाते हैं और सबसे पहले यह जो oxygen के 2 परमाणू है यह क्या करते हैं यह oxygen एकल बन बनाकर एक दूसरे से जूरते हैं ठीक है उसको हम Lewis के अधार पर देखेंगे उसके पस्य यहाँ पर 2 hydrogen है ठीक है और यह 2 hydrogen इस oxygen से एक hydrogen जूर जाता है यहाँ पर ठीक है और इस oxygen से एक hydrogen यहाँ पर जूर जाता है ठीक है अब दोस्तों हम Lewis के अधार पर इसके सरचना बनाते हैं तो दोस्तों हम जानते हैं कि oxygen oxygen का प्रमाण उक्रमां कितना होता है 8 होता है ठीक है तो तो अगर मैं इसके electronic विन्यास की बात करूँ, तो यह होता हमारा 2 और 6, बाहर ही को उसमें कितने electron हो गया, 6 electron, तो हम इसे 6 electron Lewis कैदार पर दरसाते हैं, तो यह हो गया हमारे पास, 1, 2, यह हो गया 3, यह हो गया हमारे पास, 4, 5, और यह हो गया 6, हमने 6 electron यहाँ पर दिखा दिये, उसी तरह से इस oxygen के बाहर में भी 6 electron दिखाते हैं, यह 1, 2, 3, 4, 5, और यह 6, ठीक है, अब दोस्तो हाइट्रोजन, हाइट्रोजन का परवान करवान कितना होता है, वह होता है 1, इसलिए इसके बाहर ही को इसमें कितने electron होते हैं, 1 electron होते हैं, तो इसके वह एक electron कहाँ पर होगे, वह यहाँ पर हम इस तरह से hydrogen के दिखा देते हैं, और इसके भी यहाँ पर, ठीक है, अब दोस्तों, यहाँ पर क्या होता है, electron की साधेदारी होती है, और बंद का निर्मान होता है, ठीक है, तो यह oxygen, यह oxygen क्या करता है, इस oxygen के साथ में एकलबन बना लेता है, ठीक है तो इस तरह से यहाँ पर एकलबन का निर्मान हो गया, उसी तरह से यह hydrogen एक electron के साथ में इसके साथ साधेदारी करता है, और इस तरह से oxygen के एक मोलेकुल के साथ में एकलबन बना लेता है, और यह hydrogen भी इस oxygen के साथ में एकलबन इस तरह से निर्मान करता है, ठीक है, तो यह हो से oxygen को दिखाते हैं, जो की एक दूसरा से एकलवन में जोड़ लेते हैं और इस तरह से एकलवन में इस तरह से hydrogen और यह हो गया हमारा दूसरा hydrogen ठीक है, तो इस तरह से हम इसकी साधारन सरतना बनाते हैं अब दोस्तों हमें इनके बीच में क्या पूछा गया है हमें इनके बीच में कोण बताना है कि इनके बीच में जो कोण है वो कितने अंसका बनता है और हमें प्रस्प में बोला गया है कि HOH मतलब कि इस hydrogen, oxygen और hydrogen इनके बीच में जो बनने वाला कोण है यह कितने अंसका होता है ठीक है तो दोस्तों हम जानते है कि जो हमारा HOH है इसका जो कॉण बनेगा ओ 키 तरह से बनेगा यहां से पर इस ले Воला कोण देखें ठीक है अगर मैं HOO के बीच में अगर ये वाला कॉन देखूं तो हम जानते है कि इस कॉन का मान कितना होता है वो होता है 101.9 डिगरी ठीक है और अगर मैं हमें प्रस में पुछा किया है कि HOOH मतलब कि H oxygen और उसके बाद hydrogen इनके बीच में ये वाला जो कॉन बनेगा ठीक है अग कि यहाँ पर hydrogen क्या है उपर की तरफ चले गया है तो हमें यहाँ पर किस के बारे में बताना है ये वाले कॉन के बारे में बताना है अगर मैं इसे dot से इस तरह से दिखाऊं ठीक है तो यहाँ पर ये वाला जो कॉन है ये कितने अंसका बनता है ये बनता है 90.02 डिगरी का ठी मान है यहाँ पर कितना है यहाँ इस कोण का मान है यहाँ पर 90.2 डिगरी और यही कोण हमें प्रस्प में पूछा गया था ठीक है तो अब दोस्तों आपने विकल्प को देखते हैं ठीक है हमारा पहला विकल्प है 99.5 डिगरी तो यह option हमारा गलत होगा उसी तरह से यहाँ पर है तो यह है 100.5 डिगरी तो यह option हमारा क्या होगा गलत होगा उसी तरह से यहाँ पर option का बिलकुल सही उत्तर हो जाएगा तो आज से करता हूं दोस्तों आपको यह प्रस्प समझा होगा धन्यवाद